Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Hope you are all doing well. तो देखो आज हम हिमाचल से रिलेटेड क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं। ये क्वेश्चंस आपके प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं, सो नो डाउट आपके आने वाले एग्जाम्स में भी यह बेनिफिशियल होने वाले हैं। देखो आपको सिंपली क्या करना है, आपको खुद को चेक करना है कि आपके इन क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस सही होंगे और कितने गलत होंगे। बाकी वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हो तो ज़रूर से हमारे चैनल LETSPREPARE को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए 183 क्वेश्चन से हम स्टार्ट कर रहे हैं। The kingdom of Nurpur was founded by. तो नूरपुर का राज्य स्थापित किया गया था। तो देखो नूरपुर का राज्य स्थापित किसने किया था। अब देखो आपने राजाओं के नाम पढ़े होंगे कि नूरपुर रियासत की स्थापना की थी जेठपाल ने, जेठपाल ने। अब जेठपाल कौन था? देखो जेठपाल कौन था, तो ये दिल्ली का एक तोमर राजपूत था। कौन था ये? दिल्ली का एक तोमर राजपूत था, तोमर राजपूत था। तो देखो यहाँ पर यही पूछा गया है कि किसके द्वारा जो है तो नूरपुर का राज्य स्थापित किया गया था। या आपके पास ऑप्शन है हर्ष के द्वारा, राजपूतों के द्वारा, मौर्यों या फिर गुप्तों के द्वारा। तो मैंने आपको बता दिया दिल्ली के तोमर राजपूत जेठपाल के द्वारा जो है तो नूरपुर रियासत की स्थापना की गई थी। तो यहाँ पर ऑप्शन बी देखो करेक्ट हो जाएगा, राजपूतों के द्वारा, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। देखो जेठपाल यहाँ पर मैंने आपको बताया जेठपाल ने जो है तो नूरपुर रियासत की स्थापना की थी। देखो इस नाम को कई बार प्रोनाउंसिएट करके जो है तो जीतपाल भी लिखा जाता है, जीतपाल। तो देखो ये दोनों एक ही नाम है, आपको इनमें कंफ्यूज नहीं होना है। अगर जीतपाल दिया होगा तब भी करेक्ट होगा, अगर जेठपाल दिया होगा तब भी करेक्ट होगा। और कई बार पूछ लेते हैं नूरपुर रियासत की स्थापना जो है तो किस ईस्वी में की गई थी, तो 1000 ईस्वी में जो है तो जेठपाल ने इसकी स्थापना की थी। इस पॉइंट को भी आपको नोट रखना है। नूरपुर का पुराना नाम अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। इसका पुराना नाम क्या था? इसका पुराना नाम था धमेरी। क्या था? धमेरी। तो देखो इन पॉइंट्स को आपको बिल्कुल अच्छी तरह नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, question number 184, Solang valley is situated at which of the following district. तो सोलांग घाटी निम्न में से किस जिले में अवस्थित है? तो देखो सोलांग घाटी जो है तो कुल्लू जिले में अवस्थित है। ऑप्शन यहाँ पर देखो बी करेक्ट हो जाएगा, कुल्लू में यह अवस्थित है। देखो कुल्लू रियासत की अगर बात करें, कुल्लू रियासत की स्थापना किसने की थी, ये भी क्वेश्चन जो है तो एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। तो आपको पता होगा कुल्लू रियासत की स्थापना विहंग मणिपाल ने की थी। किसने की थी? विहंग मणिपाल ने। और अब देखो यहाँ से क्वेश्चन अभी अगर आप मेरी प्रीवियस वीडियोस को देख रहे होंगे तो वहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा गया था कि कुल्लू रियासत के राजाओं की प्रारंभिक गद्दी, प्रारंभिक गद्दी कहाँ पर थी? प्रारंभिक गद्दी की बात की गई थी। तो देखो मैं आपको बता दूं, ये जो विहंग मणिपाल है, विहंग मणिपाल की मैंने आपको बात बताई, विहंग मणिपाल ने कुल्लू रियासत की स्थापना की थी। तो देखो विहंग मणिपाल के जो पूर्वज थे उनकी प्रारंभिक गद्दी थी इलाहाबाद। कहाँ थी? इलाहाबाद में। देखो इलाहाबाद का नया नाम चेंज कर दिया गया है, इसका नया नाम है प्रयागराज। तो देखो मैं आपको सिंपली बता रहा हूँ, इसके पूर्वजों की गद्दी थी इलाहाबाद। फिर उसके बाद जो है तो इलाहाबाद से इन्होंने स्थानांतरित की अपनी गद्दी अल्मोड़ा। कहाँ पर? अल्मोड़ा। अल्मोड़ा कहाँ पर पड़ता है? तो ये पड़ता है उत्तराखंड में। अब उसके बाद अल्मोड़ा से इन्होंने अपनी गद्दी स्थानांतरित की हरिद्वार। कहाँ पर की? हरिद्वार। तो देखो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि कुल्लू रियासत के राजाओं की प्रारंभिक गद्दी कहाँ पर थी? तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ने जो है तो हरिद्वार जो है तो टिक करके आए थे, बट यहाँ पर देखो इलाहाबाद करेक्ट था। इलाहाबाद यानी कि प्रयागराज में जो थे, थी तो कुल्लू रियासत राजाओं की प्रारंभिक गद्दी थी। देखो इस पॉइंट को आपको बिल्कुल नोट रखना है, ओके। बाकी देखो कुल्लू की अगर और बात करें, रोहतांग दर्रा कहाँ पर है? कुल्लू में है। फिर उसके बाद बात करें जलोड़ी दर्रा, जलोड़ी दर्रा कहाँ पर है? तो ये भी कुल्लू में है। उसके बाद मनतलाई झील कहाँ पर है? कुल्लू में है। फिर उसके बाद भृगु झील, भृगु झील कहाँ पर है? तो ये भी कुल्लू में है। फिर गर्म पानी का चश्मा है मणिकरण, मणिकरण एक गर्म पानी का चश्मा है, वो कहाँ पर पड़ता है? तो ये भी कुल्लू में ही पड़ता है। उसके बाद वशिष्ठ, वशिष्ठ भी गर्म पानी का चश्मा है, ये भी कहाँ पर है? तो ये भी कुल्लू में है। तो देखो इन छोटे छोटे पॉइंट्स को आपको बिल्कुल नोट रखना है, ये हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। 185 क्वेश्चन, what is बड़ा शिगड़ी? तो बड़ा शिगड़ी क्या है? तो देखो बड़ा शिगड़ी है ग्लेशियर, ऑप्शन यहाँ पर डी करेक्ट होगा, हिमनद है एक, ओके। 185 का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। बड़ा शिगड़ी की अगर बात करें, बड़ा शिगड़ी जो है तो ये किस डिस्ट्रिक्ट में स्थित है? तो देखो लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में यह स्थित है। कहाँ पर? लाहौल स्पीति में। देखो लेंथ अगर इसकी बात करें, बड़ा शिगड़ी की लेंथ कितनी है? तो 28 किलोमीटर आप अप्रॉक्स मान सकते हो, अप्रॉक्स इसकी लेंथ है 28 किलोमीटर। बाकी मैंने बताया बड़ा शिगड़ी कहाँ पर है? लाहौल स्पीति में। लाहौल स्पीति की अगर बात करें, देखो मृकुला देवी मंदिर कहाँ पर है? लाहौल स्पीति में है। उसके बाद त्रिलोकीनाथ मंदिर, त्रिलोकीनाथ मंदिर कहाँ पर है? तो ये भी लाहौल स्पीति में स्थित है। उसके बाद बात करें की मोनेस्ट्री, की मोनेस्ट्री कहाँ पर है? तो ये भी लाहौल स्पीति में है। ताबो गोम्पा कहाँ पर है? ये भी लाहौल स्पीति में है। उसके बाद चंद्रताल झील, फिर सूरज ताल झील, ये भी कहाँ पर पड़ती हैं? तो ये भी लाहौल स्पीति में ही पड़ती हैं, ओके। तो इन सारे के सारे पॉइंट्स को आपको नोट रखना है। 186 question, Maharana Pratap Sagar is situated in which district of Himachal Pradesh? तो महाराणा प्रताप सागर Himachal Pradesh के किस जिले में अवस्थित है? तो देखो यहाँ पर पूछा गया है महाराणा प्रताप सागर, अब यहाँ पर बताया नहीं गया है कि ये क्या है, तो मैं आपको बता दूं यह एक झील है, झील है, ओके। महाराणा प्रताप सागर झील कहाँ पर है? तो ये कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में है, ऑप्शन यहाँ पर डी को देखो करेक्ट हो जाएगा।
देखो इसको पोंग झील के नाम से भी जानते हैं, पोंग झील के नाम से भी, इसको भी आपको बिल्कुल नोट रखना है। तो ये कहाँ पर है? तो ये है कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में। कांगड़ा की अगर बात करें, ब्रजेश्वरी मंदिर कहाँ पर है? ब्रजेश्वरी मंदिर, तो देखो ये कांगड़ा में है। ज्वालामुखी मंदिर कहाँ पर है? ज्वालामुखी मंदिर भी कहाँ पर है? कांगड़ा में है। उसके बाद बात करें Shobha Singh art gallery, Shobha Singh art gallery कहाँ पर है? तो ये कांगड़ा के अंद्रेटा में है, कांगड़ा के अंद्रेटा में है। देखो दलाई लामा, दलाई लामा से हर बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, दलाई लामा जो है तो धर्मशाला कब आए थे? तो 1959 आपको बिल्कुल नोट रखना है, 1959 को दलाई लामा जो है तो धर्मशाला आए थे। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 187 है। Kalatop Khajjiar wildlife sanctuary is situated in, तो कालाटोप खजियार वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर अवस्थित है? तो देखो कालाटोप खजियार वन्यजीव अभ्यारण्य है चंबा डिस्ट्रिक्ट में स्थित। ऑप्शन यहाँ पर देखो ए करेक्ट हो जाएगा। देखो चंबा की अगर बात करें, चौरासी मंदिरों का समूह कहाँ पर है? तो ये चंबा डिस्ट्रिक्ट में है। उसके बाद मिंजर मेला कहाँ पर लगता है? मिंजर मेला लगता है चंबा में। उसके बाद बात करें छतरानी, छतरानी देवी का मंदिर कहाँ पर है? तो ये भी चंबा जिले में है। उसके बाद लक्षणा देवी का मंदिर, लक्षणा देवी का मंदिर तो ये भी चंबा में है। उसके बाद बात करें भूरी सिंह म्यूजियम, भूरी सिंह म्यूजियम कहाँ पर है? तो ये भी चंबा डिस्ट्रिक्ट में है। भूरी सिंह म्यूजियम को एस्टेब्लिश कब किया गया था? तो इसको एस्टेब्लिश किया गया था 1908 में, 1908 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। फिर उसके बाद देखो एक क्वेश्चन बनता है, गुरु योगी चरपटनाथ, गुरु योगी चरपटनाथ का संबंध किस रियासत से है? तो देखो गुरु योगी चरपटनाथ जो थे वो किसके गुरु थे? तो ये थे साहिल वर्मन के गुरु, और साहिल वर्मन का संबंध जो है तो चंबा रियासत से है। ओके, तो गुरु योगी चरपटनाथ का संबंध भी कहाँ से होगा? तो ये भी चर, ये भी चंबा रियासत से ही होगा। अब देखो मैंने आपको बताया साहिल वर्मन के बारे में, साहिल वर्मन की पत्नी का नाम क्या था? ये मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, रानी नैना देवी, रानी नैना देवी। तो देखो रानी नैना देवी का भी क्वेश्चन हर बार एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि रानी नैना देवी का संबंध किस रियासत से है? तो ये है चंबा से। राना, रानी नैना देवी जो है तो किसकी पत्नी थी? तो ये थी साहिल वर्मन की पत्नी, साहिल वर्मन की पत्नी। ओके, साहिल वर्मन की। रानी नैना देवी की याद में जो है तो चंबा में सूही मेला मनाया जाता है, सूही मेला मनाया जाता है। देखो इन सारे के सारे पॉइंट्स को आपको नोट रखना है, छोटे छोटे पॉइंट है, आपको बिल्कुल इनको पता होना चाहिए। 188 question, which of the following districts of Himachal Pradesh does not have a special economic zone? Kangra Himachal Pradesh के किस जिले में एक विशेष आर्थिक जोन नहीं है? तो देखो यहाँ पर नहीं है पूछा गया है। विशेष आर्थिक जोन आप कह सकते हो जहाँ पर इंडस्ट्रीज़ वगैरह ना हो। तो देखो कांगड़ा में इंडस्ट्रीज़ हैं, फिर सोलन में भी बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ हैं, ऊना में बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ हैं। तो देखो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या होगा? शिमला में। ऑप्शन यहाँ पर देखो डी करेक्ट हो जाएगा। देखो जो छोटे छोटे उद्योग हैं वो कांगड़ा ज़िले में बहुत सारे हैं। अब अगर हम स्मॉल इंडस्ट्रीज़ की बात करें तो कांगड़ा में स्मॉल इंडस्ट्रीज़ बहुत सारी हैं। तो ये भी क्वेश्चन हर बार एग्जाम में पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ कहाँ पर हैं, तो ऑप्शन में दिया गया होता है कांगड़ा और सोलन। तो कई बार स्टूडेंट्स सोलन को जो है तो टिक करके आ जाते हैं, बट राइट ऑप्शन होता है कांगड़ा। ओके, सोलन में जो है तो लार्ज स्केल की इंडस्ट्रीज़ हैं, बाकी सोलन में उतनी ज़्यादा इंडस्ट्रीज़, सोलन में बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ हैं, बट कांगड़ा में जो है तो लघु या फिर आप कह सकते हो स्मॉल इंडस्ट्रीज़ बहुत ज़्यादा हैं। ओके, तो देखो इन छोटे छोटे पॉइंट्स को आपको नोट रखना है। 189 question, the foundation of famous fort of Sujanpur Tihra was laid by. Sujanpur Tihra के प्रसिद्ध किले की नींव किसने रखी थी? देखो अगर क्वेश्चन पूछा जाता कि सुजानपुर टीरा शहर की स्थापना किसने की थी तो ऑप्शन हो जाना था घमंड चंद। घमंड चंद ने जो है तो सुजानपुर टीरा शहर की स्थापना की थी। बट यहाँ पर पूछा गया है कि सुजानपुर टीरा के प्रसिद्ध किले की नींव किसने रखी थी। देखो छोटे छोटे किले बनवाए थे सुजानपुर टीरा में, किसने बनवाए थे? अभय चंद ने। ऑप्शन यहाँ पर देखो बी करेक्ट हो जाएगा। सुजानपुर टीरा के प्रसिद्ध किले की नींव किसने रखी थी? तो ये रखी थी अभय चंद ने। ओके, अभय चंद ने। बाकी देखो सुजानपुर टीरा की अगर बात करें, सुजानपुर टीरा में दो तीन मंदिर हैं। एक तो हो गया गौरी शंकर मंदिर। गौरी शंकर मंदिर कहाँ पर है? सुजानपुर टीरा में। और सुजानपुर टीरा किस डिस्ट्रिक्ट के अंडर आता है? तो ये हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट के अंडर आता है, हमीरपुर। तो एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि गौरी शंकर मंदिर कहाँ पर है, तो ये है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में। ओके, फिर सुजानपुर टीरा की ही बात करें, एक और मंदिर है यहाँ पर, उसका नाम है नर्मदेश्वर मंदिर। नर्मदेश्वर मंदिर, नर्मदेश्वर मंदिर भी कहाँ पर है? तो ये भी सुजानपुर टीरा या फिर आप कह सकते हो हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में है। ओके, और सुजानपुर टीरा में ही इंटरनेशनल होली फेस्टिवल मनाया जाता है। इंटरनेशनल होली फेस्टिवल यहाँ पर मनाया जाता है। इस पॉइंट को भी आपको नोट रखना है। 190 क्वेश्चन की बात करें, Khagol is the most popular festival in. तो खगोल सर्वाधिक लोकप्रिय त्यौहार कहाँ का है? तो देखो खगोल सर्वाधिक लोकप्रिय त्यौहार है लाहौल का। ऑप्शन देखो यहाँ पर ए करेक्ट होगा, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। इस क्वेश्चन को आपको बिल्कुल डीपली पढ़ना है और याद रखना है। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें, question number 191, who was the first chief commissioner of Himachal Pradesh. Himachal Pradesh का प्रथम मुख्य आयुक्त कौन था? तो देखो यहाँ से पहले आपको इसकी हिस्ट्री पता होनी चाहिए, Himachal Pradesh की हिस्ट्री आपको बिल्कुल पता होनी चाहिए। तो देखो मैं आपको सिंपली बता रहा हूँ, हिमा सबसे पहले बात करें Himachal Pradesh को मुख्य आयुक्त का क्षेत्र कब घोषित किया गया? तो ये घोषित किया गया था 1948 में, और कब तक? 1951 तक इसको घोषित किया गया मुख्य आयुक्त का क्षेत्र। और मुख्य आयुक्त का क्षेत्र जब घोषित किया गया तो उस उस समय Himachal Pradesh का प्रथम मुख्य मुख्य आयुक्त किसको बनाया गया था? तो देखो ये बनाया गया था एन सी मेहता को। किसको बनाया गया था? एन सी मेहता को। फिर मुख्य आयुक्त क्षेत्र के बाद Himachal Pradesh को ग श्रेणी का राज्य बनाया गया। और कब बनाया गया? तो 1951 में बनाया गया और 56 तक बनाया गया, 1956 तक बनाया गया, ओके। फिर उसके बाद Himachal Pradesh को संघ शासित या फिर आप कह सकते हो केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। कब बनाया गया? 1956 में बनाया गया और कब तक? 1971 तक बनाया गया। और 1971 में आपको पता है Himachal Pradesh को पूर्ण राज्यत्व का दर्जा दिया गया 25 जनवरी 1971 को, 1971 को। Himachal Pradesh को पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला था फिर? 25 जनवरी 1971 को। तो देखो इस सीक्वेंस में ही आपको बिल्कुल इसको नोट रखना है कि हिमाचल को पहले मुख्य आयुक्त का क्षेत्र बनाया गया 1948 में, उसके बाद हिमाचल को ग श्रेणी का राज्य बनाया गया 1951 में, उसके बाद हिमाचल को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया 1956 में और उसके बाद जाकर के Himachal Pradesh को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला 1971 में, ओके। तो इसी सीक्वेंस में आपको भी नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 192 है। So Naina Devi temple is in which district of Himachal Pradesh? Naina Devi का मंदिर Himachal Pradesh के किस जिले में है? तो I think ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है और आपको पता होगा कि बिलासपुर जिले में जो है तो नैना देवी का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है। तो देखो बिलासपुर की बात करें, बिलासपुर रियासत की स्थापना किसने की थी? वीरचंद चंदेल ने। और ये कहाँ से आए थे? तो ये बुंदेलखंड से आए थे। बुंदेलखंड के यह चंदेरी राजपूत थे। अब आप पूछोगे बुंदेलखंड कहाँ पर पड़ता है? तो ये पड़ता है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश से यह आए थे और इन्होंने जो है तो इन्होंने बिलासपुर रियासत की स्थापना की थी। और कब की थी? तो छः सौ छः सौ सत्तानवे ईस्वी में इन्होंने स्थापना की थी। अब ये तो मैंने आपको बताया रियासत की स्थापना, कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है शहर की स्थापना। तो बिलासपुर शहर की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी दीपचंद चंदेल ने, दीपचंद चंदेल ने। और कब की थी? सोलह सौ चौवन में, सोलह सौ चौवन ईस्वी में जो है तो इन्होंने यह स्थापना की थी। देखो धौलरा, धौलरा महल कहाँ पर है? धौलरा महल, धौलरा महल अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, ये कहाँ पर है? बिलासपुर में। और ये किसने बनवाया था? तो अभी मैंने बताया बिलासपुर शहर की स्थापना जी किसने की थी? दीपचंद ने। तो दीपचंद चंदेल ने जो है तो धौलरा महल का निर्माण करवाया था। ओके, बिलासपुर की बात करें, बाबा बालकनाथ का मंदिर कहाँ पर है? तो ये बिलासपुर के शाहतलाई में है। उसके बाद बात करें गुग्गा मंदिर, गुग्गा मंदिर, गुग्गा मंदिर कहाँ पर है? तो ये भी बिलासपुर में है, गेहड़वीं साइड है। उसके बाद बात करें गोपाल मंदिर, फिर रंगनाथ मंदिर, फिर पीर भयाणु मंदिर। पीर भयाणु आपने सुना होगा, पीर भियाणु मंदिर कहाँ पर है? तो ये भी बिलासपुर में है। उसके बाद नैना देवी मंदिर तो आपने देख लिया यहाँ पर। उसके बाद लुहणू मैदान भी अक्सर एग्जाम में पूछा जा रहा है। अब लुहणू मैदान कहाँ पर है? तो ये भी बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में है। कहाँ पर? बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में। Himachal Pradesh में टोटल पाँच हर्बल गार्डन है, उनमें से एक कहाँ पर है? बिलासपुर में। और बिलासपुर में कहाँ पर है? तो वो है जंगल थलेरा में। जंगल थलेरा, ये भी आपको बिल्कुल पॉइंट नोट रखना है। उसके बाद बात करें नलवाड़ी मेला। नलवाड़ी मेला, नलवाड़ी मेला कहाँ पर मनाया जाता है? बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है। 1889 में इसकी शुरुआत की गई थी और किसने की थी? डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने। तो देखो ये थे कुछ पॉइंट्स। I hope video आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए मिलते हैं अब अगली वीडियो में। Till then take care.